लॉकडाउन के बीच महानगर में राशन वित्रण को लेकर तमाम शिकायतें जिलाप्रशासन को मिल रही है इसी कड़ी में असकर गंज स्थित रिजवान को टेदार और बगल में स्थित उसकी दूसरी दुकान के खिलाफ महिला उपभोगता ने सरकारी समिती से सरकार द्वारा निर्धारत यूनिट से कम खाध्यान मिले का शिकायत की यहां आठ यूनिट पर किसी को 20 किलो तो किसी को 25 किलो राशन दिया जा रहा है उपरोक्त शिकायतों को जूइंट मजिस्ट्रेट SDM सदर गौरो सिंग सोगरवाल ने संग्यान में लेते हुए नायत सिल्दार नीलम तिवारी के नेतित में लेकपाल कैलाश यादाव रामकुमार गुपता के नेतित में टीम गठित कर जाज का आदेश दिया है मौके पर पहुची जाज टीम को देखकर दुकानदार के होश उड़ गए ना तो वो जाज टीम के समक्ष स्टाक रेजिस्टर प्रस्तुत कर सका और ना ही कोई अन्य जानकारी दे पाया इसी बीच शिकायत करताओं के बयानों को दर्ज करने के बाद दुकान को सील करके आवश्यक करवाई की जा रही है इसमें फ्रोमे लिक्टर में दिखाया है मस्नी को मेरा में सब्सारी लेकर प्रस्तुत करताओं के आए हम आए हम इस तरह करो ना तो इस तक शुले रही है इस अधर यह कितने शुली है